अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए सबकी फेवरेट Butter Chicken की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये परफेक्ट Restaurant style बनने वाली Butter Chicken की रेसिपी है। चलिए इसकी Ingredients देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने ये बोनलेस 400 ग्राम चिकन ली हूँ, आप विद बोन भी ले सकते हो। अब इसमें ये एक चम्मच भर के गाढ़ी दही डाल देंगे और एक चम्मच Red chilli powder डाल देंगे, आधा चम्मच हल्दी डाल दूँगी और आधा चम्मच जितना यहाँ पे ये Garam masala powder है उसको डाल दूँगी और एक चम्मच भर के यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। एक चम्मच ये टिक्का मसाला है, चिकन टिक्का मसाला, आप तंदूरी मसाला भी डाल सकते हो। अब यहाँ पर एक चौथाई चम्मच जितना यहाँ पे ये रेड फूड कलर ऐड करेंगे, ये ऑप्शनल है। अब यहाँ पर एक चम्मच नमक डाल देंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन मसालों के चिकन के साथ में। चिकन को मैरिनेट होने के बाद अब इसमें एक पीस का मैं एक पीस ये फॉइल पेपर का रख दूँगी इसके ऊपर। यहाँ पर मैंने दो कोयले को गर्म होने के लिए रख दी हूँ। अभी एक कोयला लेंगे, अभी इसको ये फॉइल पेपर के ऊपर रख के इसमें आधा चम्मच जितना Oil डाल देंगे। अब इसमें अच्छे से धुआं निकालने लगेगा। इसको ढक्कन बंद करके पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसको अभी ढक के इसको साइड में रख देंगे। अब यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच जितना यहाँ पे Butter ली हूँ, ये सॉल्टेड Butter है, इसको मेल्ट करके ली हूँ। अब इसमें ये दूसरे कोयले को भी ये Butter के अंदर डाल देंगे। अब इसको भी ढक के इसको साइड में रख देंगे। इसको मैं आगे बताऊँगी आपको क्या करना है। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं। अब ये मैंने मैरिनेट किया हुआ चिकन है, अब इस कोयले को हटा देंगे। अब इस ये चिकन को पैन में इसको डाल के इसको फ्राई कर कर ले लेंगे। इसको स्लो फ्लेम पे कुक होने के लिए इसको रख देंगे साइड में। अब यहाँ पर मैंने दूसरे कढ़ाई में तीन चम्मच जितना मैंने Oil डाल दी हूँ। अब इसमें दो प्याज ली हूँ, इसको इस तरह से मैंने इसको कट कर कर ली हूँ। अब इसको हल्का सा ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे, इतना ही इसको फ्राई कर लेंगे। अब यहाँ पर 50 ग्राम जितना यहाँ पे मैंने लहसुन ली हूँ इसको डाल दूँगी और 50 ग्राम जितना ही मैंने काजू भी ली हूँ, टुकड़ा काजू है, आप अक्खा काजू भी डाल सकते हो। काजू डालने के बाद यहाँ पे मैंने ये पांच बड़े साइज़ के टमाटर ली हूँ, इसको रफली चॉप कर कर ली हूँ, इसको डाल दूँगी। आप छोटे हो तो छः टमाटर ले सकते हो। टमाटर डालने के बाद आधा चम्मच नमक डाल देंगे और एक चम्मच Red chilli powder डाल देंगे और आधा चम्मच Garam masala powder डाल देंगे। आप अक्खा गरम मसाला भी यहाँ पे डाल सकते हो। अब यहाँ पर एक चम्मच भर के धनिया पाउडर डाल दूँगी। अब इसको एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे। अब यहाँ पर एक गिलास जितना मैं पानी डाल दूँगी। पानी डालने के बाद इसको अच्छे से एक बॉयल आने देंगे। एक बॉयल आ जाएगा। अब इसमें एक चम्मच भर के यहाँ पे मैं कसूरी मेथी डाल दूँगी। कसूरी मेथी डालने के बाद भी इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसका यहाँ पे ढक्कन बंद कर लेंगे। इसको टमाटर गलने तक इसको कुक कर लेंगे। आठ से दस मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे इसको कुक कर कर ले लेंगे।
आठ से दस मिनट हो चुके हैं, अभी हमारे टमाटर भी अच्छे तरह से गल चुके हैं। अभी गैस का फ्लेम ऑफ़ करेंगे, इसको ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद अब इसमें इसको मैं मिक्सर जार में डाल के इसका एक पेस्ट बना कर ले लूँगी। इस तरह से इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना कर ले लेंगे। अब यहाँ पर हमारे चिकन भी फ्राई हो चुके हैं। अब ये चिकन को भी मैं स्ट्रेट कर कर ले लूँगी। इस तरह से मैंने ये चिकन को भी स्ट्रेट कर कर ली हूँ और हमारे ये ग्रेवी का पेस्ट भी बनकर तैयार है। चलिए अब इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में ये पेस्ट को डाल दी हूँ। गैस का फ्लेम को स्लो पे रखेंगे। पेस्ट डालने के बाद उसी बॉल में मैंने आधा कप जितना पानी डाल के उसको धोकर इसमें डाल दी हूँ। आपको ग्रेवी जितना थिक या पतली चाहिए उतना आप पानी इसमें ऐड कर सकते हो। मैंने इतनी कंसिस्टेंसी रखी हूँ ग्रेवी की। अब ये ग्रेवी को थोड़ा सा कुक होने देंगे दो मिनट। अब इसमें श्रेड किया हुआ चिकन को ऐड करेंगे। चिकन डालने के बाद भी इसको अच्छे से एक बार मिक्स करेंगे। इसको भी दो मिनट कुक कर लेंगे। दो मिनट कुक कर लेने के बाद अब इसमें ये अमूल का फ्रेश क्रीम है, ये दो चम्मच जितना मैं इसमें फ्रेश क्रीम डाल दूँगी। क्रीम डालने के बाद इसको हल्के हाथ से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम को स्लो पे रखेंगे। क्रीम डालने के बाद में इसको ज़्यादा कुक नहीं करेंगे, बस एक मिनट इसको हल्के हाथ से मिक्स कर कर ले लेंगे। अब यहाँ पर मैंने थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दी हूँ, एक चौथाई चम्मच जितना। अब इसको भी एक बार मिक्स कर लेंगे। बस अब इसको एक मिनट कुक कर लेने के बाद गैस का फ्लेम ऑफ़ कर लेंगे। अब यहाँ पर जो हम लोग बटर में जो कोयले को स्मोकी फ्लेवर जो देखे रखे थे उसको ये बटर को इसमें डाल देंगे। अब ये हमारे बटर चिकन बनकर तैयार है। चलिए अब इसको सर्व कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने इसको एक बॉल में निकाल ली हूँ। चलिए अब इसको थोड़ा सा गार्निश कर लेते हैं। एक चम्मच जितना यहाँ पे ये फ्रेश क्रीम डाल देंगे और थोड़ा सा कसूरी मेथी ऊपर से डाल के इसका गार्निश कर कर ले लेंगे। अब ये हमारे परफेक्ट से Restaurant style बटर चिकन बनकर तैयार है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिए। मेरे कहने पर इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिए और मेरे चैनल को Like, share, subscribe करना ना भूलें।